हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। सो हम आज का व्लॉग मैंने कर दिया है शुरू। सबसे पहले आज के व्लॉग में मैं उठाती हूँ शेफ़ आशीष को, क्योंकि आज के व्लॉग में हम दोनों होने वाले हैं। जी हाँ, आज उनका ऑफ है तो मैंने सोचा कि कर लेते हैं व्लॉग स्टार्ट। सो आज की जो रूटीन मेरी शुरू होती है कि रूटीन अभी सुबह गुड मॉर्निंग छोड़ के गुड आफ्टरनून में भी होने वाला होगा टाइम। तो सबसे पहले हम शेफ़ आशीष को उठाते हैं क्योंकि वो अभी तक सो रहे हैं। तो मैं चली गई कमरे में क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा भूख लगी है, ब्रेकफास्ट करना है, बट उनका ऑफ है तो वो अपना ऑफ एंजॉय कर रहे हैं। साढ़े बारह के आसपास टाइम हो चुका है। टाइम अगर मैं आपको बता दूँ, आप देख सकते हो तो आफ्टरनून हो चुका है। तो अभी हम उठाते हैं और उन्हें नहीं पता है कि व्लॉग स्टार्ट हो चुका है। वो एकदम से हैरान था कि पता नहीं क्या हो गया। तो आज मैंने सोचा था कि आज व्लॉग स्टार्ट कर ही देते हैं। वैसे ही सोचते हैं व्लॉग बनाना व्लॉग बनाना तो रह ही जाता है। तो आज इनका आ, मैंने सोचा डेली रूटीन ही डाल देते हैं। तो सबसे पहले इनकी नींद खोलने के लिए मुझे पहले पर्दे खोलने पड़े, लाइट ऑन करनी पड़ी और इनकी नींद अगर खोलनी है तो इन्हें चाय दे दीजिए, क्योंकि आशीष को सुबह उठते ही चाय पीने की आदत है। जैसे ब्रश करेंगे साथ ही इन्हें चाय पीना है। तो उसके बाद चाय पीने के बाद ये बैठे हैं बाहर और मैं इनसे पूछने आ गई हूँ कि ब्रेकफास्ट में आपने क्या खाना है। वैसे डिसाइड मैं मन में कर चुकी हूँ, मैंने सिर्फ उन्हें बताया है और वो कहते हैं कि हाँ आज बना लो। आज हमने बनाने जा रहे हैं आलू के परांठे, क्योंकि आज मौसम बहुत अच्छा है। यहाँ पे ये भी फ्रेश हो गए हैं। तो अभी ये आते हैं किचन में और हम आपको बताते हैं आज हम बनाने जा रहे हैं आलू के परांठे। जी हाँ, वैसे शेफ आशीष नॉर्मली ये खाते नहीं है, बट आज मौसम बहुत ज़्यादा अच्छा था, बारिश लगी हुई थी तो उन्होंने भी हाँ कर दी। तो सबसे पहले हमने पोटैटो मैश कर लिए थे। उसके बाद मैंने इसमें डाला है ड्राई मैंगो पाउडर। जी हाँ, अमचूर डालने से इसका फ्लेवर जो है बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। अजवाइन डाल दी है, नमक डाल दिया है। उसके बाद हरी मिर्ची काटने का काम मैं देती हूँ आशीष को। जी हाँ, चॉप करने का काम इनका ही होता है, मोस्टली मैं इनको दे देती हूँ। सो मुझे थोड़ा सा मुश्किल लगता तो ठीक है, ये कर भी देते हैं। उसके बाद हमारी ग्रीन चिली चॉप करने के बाद एक चीज़ मैं ऐड करना भूल गई थी, जो वो कि मेरे अब शायद अब मेरी फेवरेट बन चुकी है, वो है सूखा धनिया पाउडर। जी हाँ, ड्राई कोरिएंडर पाउडर। तो इसका फ्लेवर मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। मोस्टली मैं हर सब्ज़ी हर दाल में इसे डालती हूँ। तो बस हमारे परांठे भी रेडी हो ही चुके हैं, होने वाले हैं, सॉरी हो चुके नहीं हैं, होने वाले हैं। इसका मिक्सचर तैयार हो चुका है। जल्दी से हम ले लेते हैं डोका, एक थोड़ा पेड़ा ले लेते हैं हम, उसके बीच में हम जो मिक्सचर है वो स्टफिंग आप कीजिए अपनी पसंद से। मैं भर भर के स्टफिंग करती हूँ क्योंकि मुझे भर भर के स्टफिंग कराना अच्छी लगती है। और शेफ़ आशीष यहाँ पे कह रहे हैं इतना पेड़ा नहीं है जितने तूने स्टफिंग ले ली है। जी हाँ, मुझे स्टफिंग बहुत ज़्यादा भर भर के करनी अच्छी लगती है। उसके बाद जी हाँ, अभी करते हैं परांठे बनाते हैं। और यहाँ पे ये मेरा मजाक उड़ा रहे हैं कि ठीक है, हर टाइम जब भी सोचो परांठे खाने होते तुझे परांठे खाने, क्या करूँ यार, सर्दियों का टाइम है, ऐसे मौसम में बाहर बारिश लगी है तो परांठे खाने का मन करता है। ये बेस्ट ब्रेकफास्ट है भाई, बेस्ट। जितना मर्जी ब्रेकफास्ट तुम तुम्हारे पास चॉइसेस हो, अगर वहाँ परांठे की चॉइस है तो मैं तो परांठा ही हमेशा चूज़ करूँगी।
तो बस अभी हमारा ब्रेकफास्ट थोड़ी ही देर में हो जाएगा रेडी। जल्दी से मैंने बनाए परांठे, प्रिपरेशन मैंने थोड़ी सी पहले करके रखी हुई थी। तो ये देखिए हमारा परांठा चला है पैन के ऊपर। सो हमारे परांठे रेडी हो चुके हैं। सो, अभी हम आशीष को देते हैं ब्रेकफास्ट करने के लिए ताकि वो टेस्ट करके बताएं हमें कैसे बने हैं। ऑब्वियसली शक्ल से बहुत ज़्यादा अच्छे लग रहे थे। बाहर का वेदर अगर हम आप बताएं तो आप देख सकते हैं कि बारिश कैमरे में भी दिख रही है, बारिश हो रही थी। तो ऐसे मौसम में ऐसा ब्रेकफास्ट मिल जाए और क्या ही चाहिए। तो जल्दी से मैं उन्हें करने के लिए देती हूँ टेस्ट। तो अभी वो बत, आपको करके बताएंगे टेस्ट और बताएंगे कैसा बना है। और सीरियसली बहुत ज़्यादा यम्मी बना था। आप कभी भी परांठा या कुछ भी बनाए ना, बाकी सब आप ऐड कीजिए, बट एक चीज़ जो होती है वो है ड्राई मैंगो पाउडर। उसका जो फ्लेवर होता है एक खट्टा खट्टा, वो बहुत ज़्यादा टेस्ट करता है, टेस्ट को बहुत ज़्यादा इन्हेंस करने में मदद करता है। सो आप वो चीज़ एक बार ऐड करें, मे बी काफ़ी सारे लोग करते भी होंगे ऐड। तो मैं जब भी कोई भी परांठा बनाती हूँ तो मैं dry mango powder, dry coriander powder ज़रूर ऐड करती हूँ, क्योंकि ये टेस्ट को बहुत ज़्यादा अच्छा कर देते हैं। और अगर आपको और भी कोई परांठे की रेसिपी चाहिए और कोई भी अगर मुझे सजेशन दे सकेगी मैं क्या बनाऊँ आगे, सो प्लीज़ कमेंट में लिखिए। अभी मैं सोच रही हूँ कि मैं अगले व्लॉग में चीज़ परांठा भी बनाऊँ, क्योंकि मैं काफ़ी सारे लोगों को ये एक्सपेरिमेंट करना देखती हूँ, ये चीज़ करते हुए मैं प्रैक्टिकली करके भी देखना चाहती हूँ आखिरकार चीज़ परांठा कैसा होता है। सो मे बी अगला व्लॉग या उससे आगे कभी भी तो मैं चीज़ परांठे का भी मैं सोच रही हूँ मैं बनाऊँ। सो ओके गाइज, मिलते हैं जल्दी and finally bye. Continue. So hope you like this vlog. So if you like, please do like, share, comment and subscribe our channel. And thanks for watching our vlog. Keep in touch.